इंदोर जिले के बेटमा में क्रिकेट मेच के दोरान हुए विवात के बाद दो समुदाई के लोग आमने सामने हो जाने से नगर का माहल तनाव पूर्ण हो गया तनाव की जानकारी लगते ही नगर की दुकाने बंद हो गई उधर पुलीस ने भी बड़ी संख्या में इंदोर सहीत आसपस के थानों का पुलीस बल भुलवा लिया जानकारी के अनुसार मंडी प्रांगण में चल रहे रात्री कालिन क्रिकेट टूर्नामेंट के दोरान 12 मार्च को दो समुधाय के युवाओं के बीच बहस हो गई थी सूशना मिलने पर पुलीस मौके पर पहुँची और टूर्नामेंट बंद करवा दिया था इस विवाद को लेकर सोमवार रात को एक समुधाय से चुड़े लोगों ने दूसरे समुधाय के घर पर जाकर हमला कर दिया इसके बाद बड़ी संख्या में दोनों समुधाय से चुड़े लोग थाने पर जमा हो गए पुलिस ने ततकाल मोर्चा संभाल भीड को तितर बितर किया इसके बाद इंदोर से बल बुला लिया गया वरिष्ट अधिकारी और बड़ी संख्या में बहारी बल बैटमा पहुँच गये वही देरराग पूर्व विधायक मनोश पटेल भी बैटमा थाने पहुचे बैटमा से समवारी जिसा की मुझे पता लगा था कि हमारे पारशद बारती जन्ता पारटी के पारशद और उनके परिवार के साथ में घटना घटित हुई उनके घर में घुसकर कुछ आसामाजिक तत्वों ने हमला बोला और उस पर रियेक्शन में पुलीस ने कारवाई करी और पुलीस की कारवाई से हम संतोष्ट है मुझे यहां करके जब पूरी स्थिती की जानकारी होई तो मुझे लगा कि यहां कुछ वह एक वर्ग विशेश की जो आतंक वादी गर्ती विधियां है वह बंद होनी चाहिए और इसे प्रशाशन से बात करी है और वह निश्चित रूप से इन आतंक जो उनने मचा रखा है अब बंद होगा इसे बरदाश नहीं किया जाएगा यह वर्ग विशेश और मेरे बड़े भाई मेरे नाना जी और अखाड़े में एक दो लोग ते वह एक्षराइज करें तो नाना वगेरा पूजा कर रहे थे मेरे नाना जी और मेरे भाई को कुछ हाथ से मोबाईल होगेरा उन्होंने छोड़ाया और मंदीर में डंडे वागेरा फेके और उसकी बाद एक हमारे अखाड़े का लड़का उसका पेर भी फेक्चर हो गया उसको मारा बुरी तरह से उसके बाद हम लोग आए तो उन्हों इनने बी आए उनुगा आट नो साल की लड़काइआ उनसे को यहां वेटमा में कि मैं के बाहर कूछ तर्षक के बीच मैं यह जबाद के बीच एक कर दो को देग plants सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें